नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों बात करेंगे IDBI BANK की। अड़तीस रुपये पच्चीस पैसे का ये स्टॉक है, लेकिन अड़तीस रुपये पच्चीस पैसे पे ये इतना सस्ता है कि आप एक बार के लिए विश्वास नहीं करोगे कि एक बैंक इतना सस्ता कैसे हो सकता है। जाकर इनका आप जो इनकी जो इनकम रिपोर्ट होती है उसको ज़रा सा चेक करोगे, वहाँ से आप काफ़ी कुछ चीज़ें समझोगे। लेकिन अगर सस्ता है तो उसके पीछे कई सारे कारण होते हैं। कारण ये था कि बैंक जो है वो पीसीए में था, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, ये आरबीआई एक एक्शन लेता है, किसी भी बैंक के खिलाफ आरबीआई ले सकता है। जो भी बैंक अपनी परफॉर्मेंस सही से नहीं देता, जिनके एनपीए बढ़ जाते हैं, जो अपने जो कर्जे दिए होते हैं उनको सही से नहीं संभाल पाता है, एनपीएस को नहीं संभाल पाता है, रिकवरी नहीं कर पाता है, उसके ऊपर पीसीए आरबीआई लागू कर देता है। और काफ़ी दिनों से इनके ऊपर पीसीए लागू था, अभी आरबीआई ने ये रिस्ट्रिक्शन हटा दी है IDBI BANK के ऊपर से। क्यों हटाई रिस्ट्रिक्शन ये समझ लेते हैं। सबसे पहली चीज़ एक चीज़ समझिए, जब किसी भी बैंक के ऊपर पीसीए लग जाता है इसका मतलब क्या है, वो जो है वो फ्रेश लोन्स जो है वो इशू नहीं कर पाते हैं। फ्रेश लोन्स का मतलब क्या है, ऐसा नहीं है कि वो किसी को भी नहीं दे सकते, उनको जहां पर सबसे ज़्यादा सेफ्टी होगी, ठीक है, बहुत छोटे बिजनेस को, रिटेल लोन्स को, मतलब होम लोन्स, मतलब ये सब चीज़ें आप बिजनेस कर सकते हो। लेकिन जहां ज़रा सा भी आपको लगेगा कि ये रिस्की बिजनेस में मैं लोन दे रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पर रिवार्ड भी आप ज़्यादा ले सकते हो। आपने देखा होगा कि जब भी आप पर्सनल लोन ले, लेने जाते हो ज़्यादा ब्याज आप चुकाते हो, और जब आप होम लोन होम लोन लेने जाते हो तो आप कम ब्याज चुकाते हो, क्योंकि जो होम लोन है वो लेस रिस्की लोन है और जो पर्सनल लोन है वो ज़्यादा रिस्की लोन है। और इसी हिसाब से पीसीए में कोई भी बैंक अगर आ जाता है, वो कोई भी नए बिजनेसेस को, जो स्टार्टअप है, छोटे मतलब छोटे मोटे बिजनेसेस को तो लोन दे सकता है, लेकिन जो बड़े कॉर्पोरेट लोन्स होते हैं जहां पर आप ज़्यादा पैसा दे सकते हो और एक बार में ही एक मुश्त पैसा उठा सकते हो, ये चीज़ आप नहीं कर पाते हो जब आपके ऊपर पीसीए लागू होता है। तो क्या IDBI BANK को इससे फ़ायदा होने वाला है? जी हाँ, बहुत भयंकर फ़ायदा होगा। और एक चीज़ समझिए, क्या ये जो पीसीए हटाया गया इसके पीछे कोई वैलिड रीजन हो सकता है? बिल्कुल है। देखिए होता क्या है कि लिक्विडिटी रेशियो किसी भी बैंक के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और जो IDBI BANK है उन्होंने जो पीछे गलतियां हुई थी, जो पीछे दिक्कतें आई थी, उनको सुधारा है और धीरे धीरे करके अपने आप को स्ट्रांग करता गया है। ऐसा नहीं था, एक समय ऐसा आ गया था, ऐसा नहीं है अभी कि सब कुछ इतना अच्छा हो गया कि हम स्टॉक में एकदम अंधाधुंध खरीदारी कर दें। लेकिन एक चीज़ आपको समझनी होगी, होता है ना कि कोई चीज़ एकदम वर्स्ट कंडीशन में थी, ऊपर से धड़ाम गिर गई, और फिर आर आरबीआई के पीसीए में डालने के बाद इस बैंक ने काफ़ी चीज़ें अपने लिक्विडिटी में सुधार किया, एनपीए जो ग्रॉस एनपीए बढ़े हुए थे उनको सुधारा, नेट एनपीए को सुधारा, ढेर सारी प्रोविजनिंग इन्होंने की, मतलब ओवरऑल सिचुएशन में इन्होंने कंट्रोल किया अपने लेवल पे जो ये कर सकते थे। और इसको देखते हुए आरबीआई ने इनके ऊपर से हाँ, जो पीसीए लगाया था वो हटा दिया है। समझ लीजिए कि एक धारा थी जो इनके ऊपर से हट गई है। अब ये नॉर्मली अपना बिजनेस कर सकते हैं, अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, अच्छा खासा लोन बांट सकते हैं जहां इनको लगता है, जैसे कि कुछ बैंकों को लगता है यहाँ ग्रोथ है, हम यहाँ पर लोन देंगे तो ये बिजनेस जब काम करके हमको दिखाएगा तो हम वहाँ से बढ़िया रिकवरी उठाएंगे और अब ये वही काम कर सकते हैं। तो बिल्कुल बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है IDBI bank share holders के लिए। क्या ये स्टॉक अड़तीस रुपये पे आपको खरीदने लायक बनता है? जी हाँ, अगर आपको पॉजिटिव पैटर्न पे ये स्टॉक मिलता है, एक बड़ा गैप अप कल बाजार ही करने वाली है, तो स्टॉक तो धूम मचाने के लिए तैयार ही खड़ा है। आपके लिए रेजिस्टेंस कहाँ है? बयालीस रुपये अस्सी पैसे, इस पर आपको ध्यान रखना है। बयालीस रुपये अस्सी पैसे और चौवालीस रुपये क्यों रेजिस्टेंस है, इसको कुछ बताने की जरूरत नहीं है। तो बयालीस रुपये अस्सी पैसे पे आपको ध्यान रखना है और चौवालीस रुपये पे आपको ध्यान रखना है। इन दो जगहों पे अगर आप ध्यान रख लोगे तो आपके लिए रेजिस्टेंस सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ तक तो बड़े ही आराम से स्टॉक भाग सकता है। क्या एक ही दिन में इतना भाग जाएगा? तो इसके समझने के लिए आपको थोड़ा सा पीछे का भी पुश देखना पड़ेगा। अगर आप देखो यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ा हुआ है, यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ा हुआ है, मतलब ये जो होती है ना ऐसी खबरें, ये पहले से मतलब होता है ना, लोग एनालाइज करने लगते हैं कि ये हो सकता है, ये हो सकता है। तो हम आप एकदम पीछे आते हैं, इसीलिए मैंने आपको कहा था यहाँ जब ये स्टॉक गिरावट दिखा रहा था तो यहाँ पर बोला था कि आपको यहाँ पर किसी भी गिरावट में खरीदना चाहिए। आप मेरी एक वीडियो देख लीजिए, why IDBI bank is falling, search करके देखिएगा, उसमें मैंने आपको क्या सजेशन दिया था। और वो सजेशन आप कहोगे कि मैं वीडियो बनाने में लेट हो गया, बिल्कुल नहीं, आपको यहाँ पर मैंने वीडियो बनाकर दिया हुआ था। और एक चीज़ याद रखिएगा, इसमें एलआईसी का स्टेक बहुत ज़्यादा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टेक पैंतालीस परसेंट, एल का स्टेक उनचास परसेंट। अगर इन दोनों को आप जोड़ दो क्लोज टू नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास या इवन इससे भी ज़्यादा स्टेक इन्हीं लोगों का बैठता है। तो जो मार्केट में शेयर्स है उनकी संख्या कम है, तो मोमेंटम यहाँ पर बहुत ही वोलाटाइल टाइप का आता है, तो सावधानी बहुत तगड़े से रखिएगा। स्टॉप लॉस ऐसा नहीं कि आप आधे परसेंट एक परसेंट पर रख रहे हो, स्टॉप लॉस आपके कम से कम दो ढाई परसेंट नीचे होने चाहिए और टारगेट भी आपका दो ढाई परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट ऐसे होना चाहिए। तो अगर ट्रेड करना है तो इसी हिसाब से कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट का लेवल ये नहीं है कब था, आप मेरी वीडियो जरूर देखिएगा, why IDBI bank is falling, वहाँ पर मैंने आपको अच्छे से एनालाइज करके इस बैंक के बारे में सारी डिटेल्स बताई थी। ये वीडियो बहुत ही छोटी रखूंगा, अभी के लिए इतना ही। तो भाई ये इस बैंक के लिए बिल्कुल बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है, आप इंजॉय कीजिए। जिनके पास स्टॉक्स है इंजॉय कीजिए, जिनके पास नहीं है उनको सिर्फ और सिर्फ स्टॉप लॉसेस लगा कर ही ट्रेड करना है, क्योंकि आपको पता है मोमेंटम पहले से ही आ चुका है। तो अब अगर इन लोगों को बढ़िया प्रॉफिट मिलेगा, जो लोग यहाँ पर खरीदे हैं, जो लोग यहाँ पर खरीदे हैं, यहाँ पर खरीदे हैं, तो वो एग्जिट भी तो करेंगे। मैंने आपको रेजिस्टेंस लेवल भी ऊपर के लेवल पर बताए हैं, उसको आपको एंजॉय करना है। एंजॉय का मतलब रेजिस्टेंस आया तो वहाँ पर आपको भी प्रॉफिट बुकिंग करने के बारे में सोचना है। अब आप सोचोगे कि मैं एमओ लगा कर पा जाऊँ, तो देखो भाई सब एमओ ही लगाते हैं, तो ऐसा होगा नहीं कि आपको मिल जाए, बहुत कम चांसेस होते हैं, तो उसके चक्कर में मत पड़िएगा। अब ऊपर जा कर के ऐसा नहीं है कि अंधाधुंध खरीदारी करनी है, आपको पता है कि अगर आप TRADING करने आए हो, TRADING में उतना ही रिस्क लेना है जितना आप डाइजेस्ट कर सको, जितना आपकी रातों की नींद ना हराम करे। तो भाई इंजॉय कीजिए रैली, कल इस बैंक के लिए अच्छे दिन है, कल बाजार के लिए भी अच्छा दिन है, तो शिवरात्रि का गिफ्ट सबको मिल रहा है, तो धूम धड़ाका करते रहिए। वीडियो जरूर देखिएगा why IDBI bank is falling, तब आपको पता चलेगा कि एक अच्छे स्टॉक को कम से कम एक सही समय पे हम कब खरीद सकते हैं। ठीक है, आपको क्या सलाह दी गई थी उसको जरूर देखिएगा। हम ठीक ठाक रिटर्न पे भी वहाँ पर बैठे हैं और ऐसे रिटर्न कमाने के लिए आपको बिल्कुल समय देना पड़ेगा, पड़ेगा, पेशेंस दिखाना पड़ेगा और अपने जो पोजीशन है ना उस पर बैठे रहना पड़ता है। ठीक, यहाँ पर मैं किसी को भी एग्जिस्टिंग पोजीशन मतलब को ना काटने की बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये पॉजिटिव न्यूज़ है और हो सकता है कि आने वाले समय में कुछ IDBI BANK के लिए प्राइवेटाइजेशन को लेकर कुछ बड़ा अपडेट आए तो एक और धमाका मच सकता है। बाजार वैसे भी हाइज पे चल रही है, काफ़ी कुछ पॉजिटिविटी अभी झलक सकती है, तैयारी बनाकर रखिएगा। अगर आपको प्रॉफिट बुकिंग के बारे में थोड़ा बहुत सोचना ही है तो कोशिश कीजिएगा 25-30% इतना ही प्रॉफिट बुक कीजिए, क्योंकि अभी यहाँ पर कुछ पॉजिटिविटी और बड़े लेवल पे आ सकती है। आरबीआई की तरफ से गिफ्ट मिला है, हो सकता है सरकार की भी तरफ से गिफ्ट आए, सरकार कुछ ना कुछ कर, कर सकती है बड़ा धमाका। तो एंजॉय कीजिएगा, हम मिलेंगे फिर से, नमस्कार।